नमस्कार दोस्तों FNN news में आपका स्वागत है। दोस्तों, जिस प्रकार से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रभाव मानव जीवन पर पड़ रहा है, अब इसके दुष्प्रभाव भी आने शुरू हो गए हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने पहली बार कृत्रिम बुद्धिमत्ता के खतरों पर एक बैठक की। इस बैठक का मकसद अंतर्राष्ट्रीय शांति और स्थिरता लाना रहा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के महासचिव एंतोनियो गुटेरस ने एआई इस्तेमाल के नियंत्रण को नई संस्था बनाने का आह्वान किया। वहीं चीन के झांग जून ने एआई को दोधारी तलवार बताया और कहा कि बीजिंग एआई के लिए मार्गदर्शक सिद्धांतों की स्थापना पर संयुक्त राष्ट्र की केंद्रीय समन्वय भूमिका का समर्थन करता है। उन्होंने एआई पर लचीले वैश्विक कानून और मानदंडों की वकालत की, साथ ही तकनीक को भगोड़ा घोड़ा नहीं बनाना चाहिए, जबकि अमेरिका ने लोगों को सेंसर करने या उनका दमन करने के लिए इसके इस्तेमाल के खिलाफ चेताया। बैठक में गुटेरस ने कहा, प्रौद्योगिकी तेजी से अपने संभावित खतरों व लाभों को प्रकट करती है और संयुक्त राष्ट्र के पास निगरानी के लिए विश्व स्तर पर सहमत नियमों को निर्धारित करने का मौका हथियारों में एआई के उपयोग पर है। उन्होंने कहा कि संयुक्त राष्ट्र को रोक के लिए कानून का बाध्यकारी 2026 तक युद्ध के स्वचालित समझौता करना चाहिए। वहीं सभा में ब्रिटेन के विदेश मंत्री जेम्स क्लेवरली ने बैठक की अध्यक्षता करते हुए कहा कि एआई मानव जीवन को मौलिक रूप से बदल देगा। हमें तत्काल ट्रांसफॉर्मेटिव टेक्नोलॉजी के वैश्विक शासन को आकार देने की जरूरत है। तो दोस्तों, जिस प्रकार से एआई का प्रभाव तकनीक के क्षेत्र में अंधाधुंध बढ़ रहा है, वह दिन दूर नहीं जब विनाशकारी हथियारों से लेकर मानव जीवन शैली तक इस कृत्रिम बुद्धि के हाथों में होगी और शायद भविष्य में एक बड़ा विनाश देखने को भी मिल जाए। इसलिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग मानव को सोच समझ कर करना होगा ताकि भविष्य के होने वाले विनाश को समय रहते रोका जा सके। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये न्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं, साथ ही लाइक और शेयर भी करें।